Hello friends, Mulk Raj Anand के बारे में जैसे आप देख ही रहे हो, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। Father of Indian English novel बोले जाते हैं, जाने जाते हैं। चार्ल्स डिकिंस ऑफ इंडिया भी बोला जाता है Mulk Raj Anand को। आनंद का जन्म 12 दिसंबर दो उन्नीस सौ पाँच में पेशावर में, जो पाकिस्तान में है, वहाँ पे हुआ। और वे क्षत्रिय फैमिली से बिलोंग करते हैं, करते थे। और उनके फादर लाल चंद जो ब्रिटिश हेड क्लर्क में, British head clerk, British Indian army में as a head clerk work करते थे। और उनकी अगर स्टडी की बात करें तो खालसा कॉलेज जो एंड पंजाबी यूनिवर्सिटी से इन्होंने अपनी एजुकेशन ली है। और खालसा कॉलेज में ही उनको लव हो गया था एक मुस्लिम गर्ल से जिसका नाम था यास्मीन। तो वो जो ऑलरेडी मैरिड थी उससे भी इनको प्यार हो गया भाई। तो वो यूनिवर्सिटी ऑफ कॉलेज लंदन में भी जाते हैं स्कॉलरशिप पे, ओके। तो वो राइटिंग कैरियर बिगेन करते हैं, ओके, इंग्लैंड में। तो पब्लिकेशन करते हैं short review the, the Criterion, okay. तो he was a deeply influenced by Gandhi, Gandhi से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे। 1932 में ही केम इंडिया, इंडिया में दोबारा वापस आते हैं। पहले चले गए थे ना स्टडी करने के लिए, 1932 में वापस आते हैं इंडिया में और यहाँ पे रहते हैं साबरमती आश्रम में। यहाँ से वो रिविजिट कर, करते हैं, मैनुस्क्रिप्ट, मैनुस्क्रिप्ट्स देखते हैं, लिखते हैं। वहाँ पे ये क्या करते हैं, अनटचेबल जो इनका वर्क है वो लिखते हैं। अनटचेबल जो इनका वर्क है वो पब्लिश होता है 1935 में। हियरिंग रेंचिंग नॉवल, तो हार्ट रेंचिंग नॉवल है the two leaves and the bud, ये भी बहुत अच्छा है। हार्ट रेंचिंग नॉवल ये बहुत अच्छी हैं, डिस्कस भी करेंगे नेक्स्ट हम आगे। Two leaves and the bud 1937 में ये आया, after two year of the publication Untouchable, okay. Major works और कौन कौन से हैं, कुली 1936 में, two leaves and a bud 1937, the trilogy, trilogy में कौन कौन से ट्रायोलॉजी तीन वर्क की होती है। नंबर वन पे है द विलेज, नंबर टू पे है the black, the across the black water, number three पे है the sword and the sickle. Then आता है इनका वर्क द बिग हार्ट 1945 में, Lament on the death of the master of arts 1939, private life of an Indian prince 1953, seven summers 1951, untouchable 1935, the old woman and the crow 1960।
ओके तो उन्होंने मैरिज की एक्ट्रेस कैथराइन वॉन गैल्डर से 1938 में। तो उनका डिवोर्स भी हो गया था आफ्टर टेन ईयर 1948 में। तो ट्रायोलॉजी देखते हैं, जो इनकी ट्रायोलॉजी है तीन works का एक समूह है, वो है द विलेज जो 1939 में आया। Then after ten year sorry फिर उसके बाद द विलेज के बाद जो सेकंड है the sword and the sickle है जो 1942 में, जो आफ्टर थ्री ईयर आई। देन 1949 में अक्रॉस द ब्लैक वाटर आया। ये जो ट्रायोलॉजी है is all about the rebellion adolescence and his experience in W W यानी कि वर्ल्ड वॉर सेकेंड जी, ये जो ट्रायोलॉजी है, इसमें जो रिबेलियन है अडोलसेंस में जो रिबेलियंस रिबेलियस अडोलसेंस है और उसके एक्सपीरियंस हैं वर्ल्ड वॉर सेकेंड में, वो सारे रिप्रेजेंट किए गए हैं। आनंद भी भी वर्क करते हैं as a broadcaster as a script writer BBC London में। 1950 में उन्होंने दोबारा से शादी की एक डांसर शिरिन विजय विजयदर से, वजीबदार से और ललित कला एकेडमी में भी इन्होंने वर्क किया एज अ चेयरमैन 1965 से लेकर 1970 तक। लोकयात लोकयाता ट्रस्ट ये 1970 में ये यहाँ पे भी ये प्रेसिडेंट रहे। मॉर्निंग फ़ेज़ ये एक इनका वर्क है 1968 में आया और इसी वर्क के लिए मॉर्निंग फ़ेज़ जो 1968 में आया और साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला इनको इस वर्क के लिए जो 1971 में मिला, यानी कि आफ्टर थ्री इयर्स। ओके 1968 में मॉर्निंग फेस लिखा था और साहित्य अकेडमी अवार्ड इनको 1970 में मिला। पद्म भूषण भी मिला इनको 1967 में एजुकेशन और लिटरेचर के में अच्छा काम करने की वजह से। तो private life of the Indian prince ये भी इनका बहुत अच्छा वर्क है 1957 में आया। तो अनटचेबल है, अनटचेबल जो इनका वर्क है 1960 1935 में आया और इनमें क्या क्या है वो देख लेते हैं। ई एम फोस्टर इस इनका प्रीफेस लिखते हैं अनटचेबल का, वो ये मैंने एक इजी वे में याद हो जाता है, इसीलिए आप ये नोट्स ही हैं, आप बहुत अच्छे से समझ सकते हो, देख सकते हो। ई एम फोस्टर हैं, उन्होंने इसका प्रीफेस लिखा अनटचेबल का, और कालीनाथ होता है वो प्रीस्ट होता है, एक लाखा होता है जो बच्चा होता है, और लाखा होता है, लाखा के दो बच्चे होते हैं, एक होता है बे, बेटा, एक होती है बेटी, बेटा है बाखा और लाखा की बेटी है यानी कि बाखा की सिस्टर सोहिनी। तो एक होता है कॉल हचिनसन और एक आंट होती है, और जेम्स जॉयसी एंड गांधी जी से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड थे इन्फ्लुएंस्ड होकर ये अनटचेबल लिखा है, क्योंकि जो वो अनटचेबल हैं, यानी कि उनके लिए गांधी जी ने भी हरिजन वर्ड्स का यूज़ किया है। तो ये थोड़ी सी उनके आइडिया से भी इन्फ्लुएंस्ड है ये नॉवल जो लिखी है जी, ठीक है। देन आगे है कुली। कुली है 1936 में आई, ये आफ्टर वन ईयर अनटचेबल के बाद वन ईयर कुली, ठीक है। और ये भी सोशल स्ट्रक्चर के बारे में है, ये कैसे है, इसमें एक है भी दयाल होता है, बाबू नथुराम होता है, मुनाव होता है, वो जो मुनाव होता है वो टीबी की वजह से उसकी डेथ हो जाती है, मिसिज मेन वेडिंग होती है। इसमें क्या दिखाया गया है, पोवर्टी दिखाई गया है, पोवर्टी दिखाई गई है और एक्सप्लोटेशन दिखाई गई है कुली में, जो बहुत फेमस वर्क है Mulk Raj Anand जी का। और आगे the old woman and the cow, ये भी इसका अनदर नेम है गौरी, इसका सब टाइटल है गौरी। तो ये ऐसे भी पेपर में पूछा जा सकता है, द सब टाइटल गौरी है और इसका फुल टाइटल बताना है the old woman and the cow है। और ये 1960 में आती है और ये सिंबोलाइज करती है, जो गौरी है ना, सिंबोलाइज करती है सीता के साथ। और जो एंशियंट मिथ है रामायणा से थोड़ी सी उसमें जो सीता है वो वाली सीता के साथ गौरी को आ, मतलब सिंबलाइज किया गया है। तो इसमें मदर इन लॉ होती है, ठीक है, इसकी mother in law M I L mother in law भी होती है गौरी की। तो इसके हस्बैंड भी होती हैं, इसका नाम होता है पंछी, कर्नल मोहिंद्रा होता है, लस्टी शंकर भी होता है। तो लस्टी शंकर होता है, बहुत अच्छी स्टोरी है, थोड़ा सा ही डिस्कस करेंगे। तो the the solution of the untouchability in Untouchable is the use of machine. तो जो अनटचेबिलिटी वाला हमने डिस्कस किया था ना थोड़ा सा, तो उसमें अनटचेबिलिटी में बताते हैं भी अनटचेबिलिटी को हम ऐसे कैसे ख़त्म कर सकते हैं। हम अगर हम मशीन्स का यूज़ करेंगे तो इसलिए अनटचेबिलिटी भी ख़त्म हो जाएगी। तो इसमें करेक्टर कौन कौन से हैं, तो गंगू, गंगू बहुत फेमस करेक्टर है, फेमस करेक्टर है द लीव एंड का बड का, बीखू, बीखू भी एक बहुत अच्छा करेक्टर है द रोड का, आनंद एक्सेप्टेड, वो अपने आप एक्सेप्ट करते हैं आनंद के two leaves and a bud उनका मोस्ट बिटर नॉवल है। The two leaves and a bud ये उनका मोस्ट बिटर नॉवल मानते हैं, वो खुद एक्सेप्ट करते हैं। मॉर्निंग फेस है, मॉर्निंग फेस जो इन्होंने 1968 में लिखा और 71 में साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला इनको। और मॉर्निंग फेस भी डील करता है प्रॉब्लम ऑफ द इनहैबिटेशन, ये।
डील करता है कश्मीर के मसले के साथ, ठीक है। ये मॉर्निंग फेस में भी क्या है, ये थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है ये वर्क। ये कौन कौन से है? नंबर वन पे है city dreadful night, number two prison और third part is the regiment. Okay, two leaves and a bud जो 1937 में ये वर्क आता है, इस वर्क में डिस्क्राइब किया गया है the plight of labourers in, in Assam tea plants. Assam tea plant में जो भी लेबरर्स की कंडीशन है उनको, uh, उनकी कंडीशन डिस्क्राइब की गई है इस वर्क में। ओके, देन अनटचेबल जो नॉवल है Mulk Raj Anand का, उसको थोड़ा सा और देखेंगे ध्यान से तो फिक्शनल प्लेस है बुल्ले शाह। बुल्ले शाह तो बहुत फेमस पंजाबी के, पंजाबी साहित्य के ना बहुत, पंजाबी लिटरेचर के बहुत अच्छे पहुँचे हुए किस्साकार हैं बुल्ले शाह, है ना। ये उनके नाम से ही ये फिक्शनल प्लेस इन्होंने Mulk Raj Anand जी ने बनाया है। और भाखा, भाखा एक स्वीपर होता है, लाखा बच्चा फादर होता है भा, उसका बाखा का जो लीडर होता है स्वीपर्स का उस विलेज में। हवलदार होता है, जो हवलदार चरत सिंह होता है वो भाखा को बोलता है मैं तुझे गिफ्ट दूंगा हॉकी का। किसको बोलता है? भाखा को, ठीक है। सोहिनी बेटी, सॉरी इसकी बेटी होती है लाखा की और सिस्टर होती है बाखा की। एक पंडित कालीनाथ होता है, तो बाखा को बहुत मारा जाता है अपर क्लास मैन के लोग। क्यों मारते हैं भाई? क्यों? क्योंकि उसने ही हिट हिम विद, तो क्योंकि वो हिट हो गया था ए, और उसने अब मुस्लिम सेव्ड, तो उस, मतलब थोड़ा सा वो किसी के साथ हिट हो गया था और इसीलिए एक मुस्लिम बंदा उसको भाखा को सेव करता है, बचाता है। रामचरण है, रामचरण फ्रेंड होता है भाखा का और छोटा ये भी फ्रेंड, फ्रेंड होता है भाखा का। कर्नल हचिनसन होता है, ये इंग्लिश होता है जो ऑफर करता है भाखा को चर्च जाने के लिए, ठीक है। तो मैरी हचिनसन होती है, वो वाइफ होती है कर्नल हचिनसन की, जो जब ये गांधी आते हैं और ये इसमें स्पीच देते हैं कि और अगेंस्ट कास्ट सिस्टम, तो इसमें थोड़ा सा ये गांधी जी आते हैं और स्पीच देते हैं और उससे ये पता चलता है, ये सुनकर आता है स्पीच की अनटचेबिलिटी ख़त्म हो जाएगी, तो भाखा बहुत खुश हो जाता है कि अब तो अनटचेबिलिटी ख़त्म हो जाएगी क्योंकि अब मशीन आने वाली है। ओके, ये सारा गंद साफ करने वाली। तो लॉस्ट चाइल्ड, ये द लॉस्ट चाइल्ड ये बहुत फेमस स्टोरी है, हमें स्कूल स्टैंडर्ड में भी हमने पढ़ी थी, Mulk Raj Anand की है ये the lost, the lost child, जो मेले में है ना, एक फेयर में बच्चा खो जाता है और पहले तो वो सब कुछ चाहता है भी मुझे ये भी चाहिए ये भी चाहिए, है ना, मम्मी और पापा से। जब भी वो गुम हो जाता है उस फेयर में तो वो कि कोई और उठाता है, वो वो उसको सब कुछ दिलाता है, दिलाना चाहता है, मगर वो बच्चा रो रहा है और उस बच्चे को सिर्फ़ अपने मम्मी और पापा ही चाहिए। तो आगे है कुली। कुली भी एक बहुत अच्छा वर्क है, फ़ेमस वर्क है Mulk Raj Anand का, जो 1936 में आया। इसके थोड़े से करेक्टर्स हमने पहले भी देखे थे और अब थोड़ा सा और डिटेल से देखेंगे। मुन्नो जो चौदह साल का एक बच्चा है, ऑर्फन है और और ये विक्टिम है एक्सप्लॉयटेशन का एक्सप्लॉयटेशन का सिस्टम है और वो अपने चाचा चाची के साथ रहता है। दयाराम है जो उसका चाचा है मुन्नो का और गुजरी है उसकी चाची मुन्नो की, ओके। बाबू नत्थूराम मुन्नो वर्क करता है यहाँ पे और सैलरी भी मिलती है, मगर वो सैलरी कौन लेते हैं, उसके चाचा चाची ले लेते हैं। जो प्रेमचंद है बाबू नत्थूराम के छोटे भाई हैं, वो डॉक्टर हैं, वो बहुत पसंद करते हैं मुन्नो को। शीला होती है वो दस साल की होती है, वो नत्थूराम की बेटी है। बाबू नत्थूराम की जो वाइफ है वो बहुत बैडली ट्रीट करती है मुन्नो को, ठीक है। तो प्रभु दयाल और गणपत होते हैं वो भी वर्क करते हैं pickle, work in a pickle, pickle Daulatpur, pickle Daulatpur में यानी कि अचार का काम करते हैं वो। तो वो दोनों भी प्यार करते हैं मुन्नो को और बैडली ट्रीट भी करते हैं ये, ठीक है, गणपत बैडली ट्रीट करता है मुन्नो को, मगर जो प्रभु दयाल है वो मुन्नो को बहुत अच्छे से डील करता है। तो ये वेजिटेबल मार्केट में भी काम करता है बेचारा मुन्नो, और वो जब उसको इसमें भी ठीक नहीं, क्यों नहीं, ये मैं तुझ आपको स्टोरी बताती हूँ। जब चाचा चाची भी इसको अच्छा नहीं कर रहे इनके साथ ट्रीट, तो बाबू नत्थूराम अपने घर लेके आते हैं, इसकी वाइफ नहीं अच्छे से ट्रीट करती, फिर उसके बाद प्रभु दयाल के उनके पास चला जाता है, वो भी अच्छे से ट्रीट नहीं करते, गणपत नहीं अच्छे से ट्रीट कर रहा, तो फिर वो वेजिटेबल का काम करने लग जाता है भाई मार्केट में। देन वो एज अ एलिफेंट ड्राइवर भी वर्क करता है मुंबई में। तो वहाँ वो वहाँ पे ये मिलता है हरी को, हरी और लक्ष्मी से मिलता है। हरी और ये क्या है जी, वो कॉटन फैक्ट्री में काम करते हैं और कॉटन फैक्ट्री का कौन मालिक होता है, वो होता है जॉर्ज वाइट मालिक होता है। जिमी थॉमस और आ चिमटा साहिब ये बहुत रास्कर और एक्सप्लॉइट होते हैं जो वर्कर होते हैं यही कॉटन फैक्ट्री में। तो एक रतन होती है, रतन हेल्प करती है हरी एंड मुन्नो की। हरी एंड मुन्नो कौन है, हमने देखा ही है ना। हरी एंड हरी भी ये कॉटन फैक्ट्री में वही है ना बंदा और मुन्नो तो हमें पता ही है जो कहानी का मेन हीरो है, वो इनकी हेल्प करती है because of his house drown क्योंकि इनका जो घर है वो डूब जा डूबा जा रहा है। तो जो सारे फैक्ट्री के वर्कर्स हैं वो स्टार्ट स्ट्राइक वो स्ट्राइक स्टार्ट कर देती हैं, मगर ये वो प्लान बनाती हैं कि वो जो स्ट्राइक है वो वो उसमें राइट्स करेंगे between Muslim and Hindu. Then Munno leave this place तो वो इस प्लेस को भी छोड़ देता है, बेचारा मुन्नो छोड़ता ही रहता है क्योंकि वो उसको कोई भी प्लेस पसंद नहीं आता है ना। तो वो मिस्टर मेन वरी तो मिस्टर मेन वरी भी होते हैं, मिसिज मेन वरी भी होते हैं। Munno hit by a woman तो उसके साथ ये हिट कर जाते हैं उसकी कार के साथ। वो she picked him and treat badly तो क्या होता है बेचारा, उसको वो पिक कर दिया उसके साथ हिट कर जाता है ना बेचारा, तो वो भी उसको बहुत बुरे तरीके से ट्रीट करती है और उसको टीबी हो जाता है मुन्नो को और बेचारा आखिर में मर जाता है। यानी कि इस स्टोरी में एक बेचारे ऑर्फन की स्टोरी बताई है। ऑर्फन की क्या ज़िंदगी है भाई, अनाथ बच्चों की क्या ज़िंदगी है जिसके मम्मा पापा नहीं होते हैं ना, उन बच्चों की क्या ज़िंदगी है। यही बेचारा मुन्नो के साथ है, यही कुछ दिखाया है उन्होंने अपनी इस स्टोरी में। आगे देखेंगे the two lady Ram. The two lady Ram ये शॉर्ट स्टोरी है Mulk Raj Anand की, बहुत फेमस है। इसमें इसमें लाला जिंदा राम है, सुखी है जो उनकी वाइफ है, इनके कोई बच्चा नहीं है। तो शकुंतला है उसकी सेकंड वाइफ है। इसमें वर्क में कॉमेडी एंड आयरनी दोनों मिक्स की गई हैं। द टू लेडी राम यानी कि दो बीवियां हैं लेडी राम, ठीक है, राम के। तो ये है सब कुछ, I think बहुत इनफ है, इतना भी पढ़ लें सब कुछ याद रहे Mulk Raj Anand जी के बारे में तो बहुत अच्छा है। I hope आपके लिए ये कुछ नोट्स हेल्प देंगे आपको। Thanks for giving your precious time. God bless you.